Hello everyone, you all are welcome in our channel PhysiCSIYA MAGIC। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं लीनियर मोशन का एक नया topic velocity time graph, and it is very important, तो ध्यान से पढ़िए आप। तो हम इसमें velocity time graph कैसे बनाते हैं पहले उसके बारे में पढ़ेंगे, फिर हम different type of velocity time graph देखेंगे और यह देखेंगे कि जो ग्राफ का slope होता है वो acceleration को रिप्रेजेंट करता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए <clears throat> velocity time graph, जैसे अगर कोई मूविंग ऑब्जेक्ट है, कोई ऐसा ऑब्जेक्ट जो मोशन में है, अब अगर हम अलग-अलग टाइम पर उसकी वेलोसिटी को नोट करें और फिर वेलोसिटी और टाइम को, टाइम को एक्स एक्सिस पर रखें, वेलोसिटी को वाई एक्सिस पर रखें और उनके बीच हम ग्राफ प्लॉट करें, तो जो ग्राफ हमको मिलता है उस ग्राफ को हम बोलते हैं velocity time graph. अब देखिए मैं आपको इसे दो ऑब्जेक्ट के लिए बनाकर दिखाता हूं, एक ए एंड एक बी। जैसे देखिए हम एक ऑब्जेक्ट ले लेते हैं ए और एक ऑब्जेक्ट ले लेते हैं बी। ठीक है, एग्जाम्पल से पढ़ेंगे, बहुत बेहतर समझ में आएगा आपको तब। जैसे टी है और एस है, टाइम जीरो पर, टाइम जीरो का मतलब जहां से हम ऑब्जर्व करते हैं, हमने देखा कि <clears throat> टाइम जीरो पर उसकी जो वेलोसिटी है वो जीरो है। वेलोसिटी के लिए ग्राफ बनाना है, सॉरी वेलोसिटी के लिए ग्राफ बना रहे हैं, तो टाइम जीरो पर उसकी वेलोसिटी जीरो है। आफ्टर वन सेकेंड हमें देख रहे हैं कि उसकी वेलोसिटी जो है आ, मतलब, आ, zero point five metre per second है। आफ्टर टू सेकेंड हम देख रहे हैं कि उसकी velocity वन मीटर पर सेकेंड है। अब आफ्टर थ्री सेकेंड हम देख रहे हैं कि उसकी velocity one point five metre per second है। अब जब आफ्टर जो है फोर सेकेंड पर हम देख रहे हैं उसकी वेलोसिटी जो है टू मीटर पर सेकेंड है। ठीक, तो आप देख रहे हैं कि हर सेकेंड में zero point five metre per second उसकी वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है। अब आप देखें, वैसे आप चाहें अगर कैलकुलेट करना, आप इसको चाहें तो आप टी वन ले लें, इसको टी टू ले लें। तो जैसे यहाँ पे आप चाहें तो ले सकते हैं T one is equal to one second and T two is equal to three second. आप कोई भी दो पॉइंट ले लें। और जो वी वन है आपका वो zero point five metre per second है और जो वी टू है आपका one point five metre per second है। तो टाइम इंटरवल कितना है, T two minus T one. जैसे आप अगर acceleration कैलकुलेट करेंगे तो acceleration होता है delta V upon delta T, delta V upon V two minus V one upon T two minus T one. अब V two minus V one करेंगे जब आप, तो वन पॉइंट फाइव में से जीरो पॉइंट फाइव सबट्रैक्ट करेंगे तो वन आएगा, और इसमें से इसको सबट्रैक्ट करेंगे तो आपका थ्री, थ्री में से सब टू आएगा, तो आपका बनेगा आपका 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो इस तरह से आपका एक्सेलरेशन आया। पर सेकेंड वेलोसिटी में जो चेंज आता है दैट इज कॉल्ड acceleration. जैसे इसे हम ऐसे पढ़ सकते हैं, जो आप 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर पढ़ते हो, 0.5 मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड, यही सेकेंड यहाँ पे आके इसको स्क्वायर पलट के ही चलाता है, तो मतलब 0.5 मीटर पर सेकेंड का चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे acceleration यूनिफॉर्म है क्योंकि हर सेकेंड वेलोसिटी इंक्रीज करती है और वह 0.5 मीटर पर सेकेंड ही इंक्रीज करती है। ठीक, अब देखिए, अब हम एक दूसरे ऑब्जेक्ट बी के लिए देख लें, टी है और वी है, तो 0 है, 1 है, 2 है, 3 है। ठीक, तो इसकी वेलोसिटी 0 थी, अब इसकी वेलोसिटी है 0.5 मीटर पर सेकेंड इसकी भी है। ठीक, लेकिन आफ्टर 1 सेकेंड इसकी वेलोसिटी जो है 1 मीटर पर सेकेंड हो गई है, 1 मीटर नहीं, इसकी वेलोसिटी हो गई है 1.5 मीटर पर सेकेंड। एंड आफ्टर 3 सेकेंड हम देख रहे हैं कि इसकी वेलोसिटी हो गई है 3 मीटर पर सेकेंड। तो आप अगर acceleration निकालेंगे तो यहाँ पे आपको अलग-अलग मिलेगा। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो 1 से 2 में, 0 से 1 सेकेंड में, पहले सेकेंड में इसकी velocity 0.5 मीटर पर सेकेंड इंक्रीज की है, लेकिन जब दूसरा सेकेंड बीता तो 0.5 से 1.5 हो गया, मतलब 1 मीटर पर सेकेंड का इंक्रीज हो गया। मतलब पहले सेकेंड में 0.5 मीटर पर सेकेंड का इंक्रीज हुआ और दूसरे सेकेंड में 1 मीटर पर सेकेंड का इंक्रीज हो गया। अगर आप यहां पर देखें तो 2 से 1 3 हुआ जब, तो एक सेकेंड ही बढ़ा, लेकिन ये 1.5 से 3 हो गया, मतलब 1.5 से डायरेक्ट 3, मतलब 1.5 बढ़ गया। इसका मतलब यहां पर वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, मतलब वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, इट मींस दैट कि acceleration एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन यहां पर acceleration कांस्टेंट नहीं है, वेरिएबल है। तो यहां पर जो rate of change of velocity है, मींस acceleration इज कांस्टेंट, लेकिन यहां पे जो rate of change of velocity है वह, मतलब acceleration की बात मैं कर रहा हूं, वह कांस्टेंट नहीं है, वह वेरी कर रही है। तो हम इसके लिए भी और इसके लिए भी ग्राफ बनाते हैं। ठीक, अब देखिए मैं आपको एक ही पे दोनों को बना के दिखाता हूं। अब देखिए ऐसे, ये आपका टाइम है, ये आपका वेलोसिटी के लिए है, ये ओ है और जीरो को रिप्रेजेंट करेगा यहाँ पे 1 2 3 4। उसके बाद है आपका ए 1 2 थ्री फोर, यहाँ पे मीटर में है, ये सेकेंड में, मतलब जो आपका टी है दैट इज इन सेकेंड, और जो आपका ये जो सॉरी, uh, वी है, मैं बार बार यस बोला, ये वी जो है आपका मीटर पर सेकेंड में है। अब देखिए टी जीरो पर वी भी जीरो है, तो आपको पहला पॉइंट यहाँ पे मिलेगा, ठीक। टी जब वन है तो वी आपका जीरो पॉइंट फाइव मतलब हाफ है, तो जैसे वन यहाँ पे है तो जीरो पॉइंट फाइव तो यहीं पर मिलेगा ना आपको। तो आप देखेंगे कि यह पॉइंट आपको यहाँ पे मिल रहा है, ठीक। उसके बाद टू पर आपको वन मिलेगा, तो टाइम टू है और वेलोसिटी आपका वन है, आपको यहाँ मिलेगा। जो थ्री है, थ्री पे कितना मिला आपको वन पॉइंट फाइव, तो वन जिसे वन है टू है तो वन पॉइंट फाइव आपका यहीं पे होगा। अब देखिए यहां पे मिला, ठीक। अब फोर है, फोर पे आपको टू मिल रहा है, तो टू, टू यहां पे है तो टू यहां पे है। अब अगर आप इसे ऐसे मिला देंगे तो इस तरह का ग्राफ मिलेगा। ये ग्राफ इस स्ट्रेट लाइन बना और ये हमने बनाया ऑब्जेक्ट ए के लिए, ठीक। अब देखिए हम ऑब्जेक्ट बी के लिए भी ग्राफ इसी पे प्लॉट कर लेते हैं, दूसरा क्यों बनाए। जीरो पर जीरो ही है, वन पर जीरो पॉइंट फाइव है, चलिए ठीक है यहां तक मिला हमको। उसके बाद टू पर जो है आपका, टू पर आपका वन पॉइंट फाइव है, आ, वन पे जीरो पॉइंट टू पर वन पॉइंट फाइव है, तो यहां पे वन पॉइंट फाइव है और यह टू है। देखिए टू पर वन पॉइंट फाइव है तो वन पॉइंट फाइव और टू पर पॉइंट आपको यहां पर मिलेगा और वन पर आपको यहीं पर मिला। उसके बाद थ्री पर आपको थ्री मिल रहा है, तो यहां पे थ्री पर आपको थ्री मिल रहा है। अब आप देखिए तो अगर आप इसे मिलाएंगे ना तो इस बार आपको कर्व्ड मिलेगा ग्राफ, ठीक। भाई यहां तक हम स्ट्रेट लाइन ले सकते थे, लेकिन क्यों लें, हो सकता है बीच में भी वो अलग तरीके से चेंज किया रहा हो। अब देखिए मतलब जीरो से एक सेकंड के बीच भी तो चेंज हुआ होगा। ये zero point five metre पर सेकंड जीरो और एक के बीच एवरेज चेंज है, तो हम स्ट्रेट क्यों ले, जब पूरा कर्व जा रहा है पूरा कर्व ले लेंगे। तो इस तरह से हमने देखा ये ऑब्जेक्ट बी के लिए हमने बनाया। तो यहां पर हमने एक चीज देखा कि जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, rate of change of velocity constant है, तो टाइम और डिस्प्लेसमेंट, टाइम और, सॉरी, टाइम और वेलोसिटी के बीच का ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन है। लेकिन जब वेलोसिटी में चेंज वेरिएबल है, मतलब acceleration कांस्टेंट ना होकर वेरिएबल है, then the graph between time and velocity is a curve, मतलब एक कर्व बनेगा, कोई स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगा। तो अभी हमने एक चीज ग्राफ बनाया, ग्राफ बनाकर सीखा कि कांस्टेंट रेट ऑफ चेंज मतलब कांस्टेंट acceleration के लिए <clears throat> टाइम और वेलोसिटी के बीच का जो ग्राफ है आपका वह स्ट्रेट लाइन होगा, और अगर रेट ऑफ चेंज मतलब, अ, rate of change of velocity मतलब एक्सेलरेशन अगर वो वेरिएबल है तो ग्राफ कर्व्ड होगा। ओके, अब हम देखते हैं कि जो ग्राफ का slope है उस ग्राफ के slope को हम acceleration बोलेंगे। मत अभी कैसे, अभी आपको समझाता हूं मैं। अब देखें, जैसे मैं आपको एक ग्राफ फिर से बनाता हूं, यहां पे उसे हटाने वाला हूं मैं अब। जैसे कि एक ग्राफ यहां पे है, जैसे यहां पे आपने पॉइंट था आपका, जैसे यह पॉइंट है two comma one point five, a comma है, अ, टू कामा वन है, टू कामा वन है, ये पॉइंट है आपका थ्री कामा वन पॉइंट फाइव। तो इस पर बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं और पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो टाइम बताता है और जो वाई कोऑर्डिनेट है वो वेलोसिटी बताता है। तो इसी तरह कहीं पर हम टी वन और वी वन ले सकते हैं, कहीं पर टी टू और we to ले सकते हैं। अब देखिए, जैसे कि यहां पर मैंने ग्राफ बनाया, वो तो एग्जाम्पल वाला ग्राफ था, ये आपका टी है और ये आपका वी है एंड this is O. उसके बाद जैसे यहां पर मैं एक पॉइंट ले रहा हूं, इसके कोऑर्डिनेट्स मैं ले रहा हूं T one comma V one, और यहां पर एक बी पॉइंट ले रहा हूं बी, इसके कोऑर्डिनेट्स हैं T two comma V two. अब देखिए ये T one comma V one ये बता रहा है कि यहां से यहां तक की लेंथ आपकी टी वन रही होगी और यहां से यहां तक की लेंथ आपकी we one रही होगी। ये T two comma V two ये बता रहा है, मतलब टी यहां बना देता हूं मैं, कि यहां से यहां तक, यहां से यहां तक की जो लेंथ है that is T to, और यह जो लेंथ है आपका वो है आपका we to. Okay, अब देखिए जैसे टी वन है और ये टी टू है, तो इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच जो टाइम इंटरवल का चेंज है वो है T two minus T one, ये आपका है T two minus T one. मतलब पॉइंट से, और यहां पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं चल रहा है, ऑब्जेक्ट कहीं पर चल रहा होगा, ये सिर्फ उसका बिहेवियर है, ग्राफ हमने बनाया हुआ है पेपर पे। अब देखिए पता है यहीं पे ऑब्जेक्ट चलाने लगे आप लोग, तो ये T one minus T two है, तो ये जो अगर इतना टी वन है इतना टी टू है, तो ए वाली लेंथ जो है, ए वाली लेंथ, यही लेंथ आपकी है T two minus T one. जैसे we one है तो ए भी we one है और ये पूरा we to है, तो जो ए वाली लेंथ है आपकी, ए वाली लेंथ, सॉरी, जो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ है यही तो आपका v2 two minus we one है, और ये t2 minus T one A वाली है तो ए वाली भी आपकी है t2 minus T one. अब देखिए तो यहाँ पर एक ट्राइंगल बना है कि नहीं आपका, तो इस ट्राइंगल में आप देखें तो ट्राइंगल में इसका जो परपेंडिकुलर है ये चेंज इन वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है v2 minus we one, और इसका जो बेस है वह चेंज इन टाइम, मतलब वो टाइम इंटरवल को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये आपका वेलोसिटी है, ये आपका टाइम इंटरवल है। तो अब <clears throat> जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी ग्राफ का जो slope होता है that is perpendicular, perpendicular by base. तो अगर हम इसका slope निकालें, slope निकालें ग्राफ का, तो इसका जो slope आएगा that is v two minus v one upon T two minus T one. इसी को आप डेल्टा वी बोलते हो, इसी आपको डेल्टा टी। अब देखिए वेलोसिटी है तो आप एरो बना सकते हैं उस पर वेक्टर के लिए, ऐसे देखिए तो slope अगर बनाएँगे तो delta v upon delta t बन रहा है। तो यहाँ पे delta v upon delta t math के रूल से अगर हम slope, slope के रूल से देखें तो यहाँ पे delta v upon delta t इस ग्राफ के इस slope को रिप्रेजेंट कर रहा है। लेकिन अगर हम अपने, अ, फिजिक्स में देखें तो हमने पढ़ रखा है कि delta v upon delta t को acceleration कहते हैं। तो यहाँ पे साफ-साफ क्लियर होता है कि ग्राफ का जो slope है, उसका जो slope है that represent acceleration. मतलब यहाँ पर हमने सीखा, जैसे मैंने अपने इसके पहले वीडियो में आपको टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ पढ़ाया है, तो वहाँ पर जो ग्राफ का slope है आपका वो टी और एस के बीच में था, तो वहाँ पे ग्राफ का slope velocity को रिप्रेजेंट कर रहा था, और यहाँ पर ग्राफ का slope आपका जो है acceleration को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके अलावा एक बात और है कि जैसे हमने एक्सेल-, जो slope पढ़ा है हमने, आ, थीटा से ही पढ़ा है कि अगर कोई लाइन यक्स एक्सिस से थीटा एंगल बनाती है तो इसका slope होता है टेन थीटा। तो tan theta is equal to होता है परपेंडिकुलर बाई बेस। तो हम थीटा से भी इसके slope को देख सकते हैं, tan theta is equal to perpendicular by base. तो हम इसके slope को परपेंडिकुलर बाई बेस से या थीटा मालूम है तो उससे भी क्लियर कर सकते हैं। अब <clears throat> यहाँ पे इसका slope, slope ज्यादा है तो रेट ऑफ चेंज ज्यादा है, slope कम है तो रेट ऑफ चेंज कम है। वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि अब इसे हटा देते हैं हम। जैसे देखिए यहाँ पे आप देखिए, जैसे आपके पास दो ग्राफ हैं, आप ऐसे लाइन खींचे तो आप देखेंगे एक ट्राइंगल इस ग्राफ के लिए बनेगा, चलिए ए के लिए बी के लिए है, एक ट्राइंगल यहाँ पर बनेगा।
तो यहाँ पर ये जो बेस होता है ये डेल्टा टी को रिप्रेजेंट करता है, और ये जो परपेंडिकुलर होता है, परपेंडिकुलर आपको डेल्टा वी को रिप्रेजेंट करता है। तो साफ-साफ दिख रहा है उतने ही डेल्टा टी के लिए दोनों में डेल्टा टी सेम है, लेकिन इसका परपेंडिकुलर ज्यादा है, इसका परपेंडिकुलर कम है। इसका मतलब अगर आप delta V upon delta T दोनों के लिए कैलकुलेट करोगे तो दोनों के लिए डिनोमिनेटर हर सेम होगा, लेकिन जो अंश है डेल्टा वी इसके लिए कम होगा, इसके लिए बड़ा होगा। इसका मतलब delta V upon delta T की वैल्यू इसके लिए ज्यादा आएगी और इसके लिए कम आएगी। हम्म, तो हमने देखा कि यहां पर इसका, अब देखिए तो इसका मतलब जो बी वाला ऑब्जेक्ट है हमारा, इसकी वेलोसिटी ज्यादा है और जो सॉरी इसका एक्सेलरेशन ज्यादा है, और जो ए वाला ऑब्जेक्ट है उसका एक्सेलरेशन कम है। साफ-साफ दिख भी रहा है कि अगर आप इसे जो स्लाइड करने वाला झूला होता है, आप इस पर बैठेंगे तो कम स्लाइड कर पाएंगे, इस पर बैठेंगे तो ज्यादा ही स्लाइड कर पाएंगे, क्योंकि इसे ऐसे लगता है उठा दिया गया है। तो इसका स्लोप इसके एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो slope जितना ही ज्यादा होगा, slope जितना ज्यादा होगा, यहाँ पे acceleration मतलब rate of change of velocity उतनी ही ज्यादा होगी यहाँ पे। तो इस तरह से हमने देखा कि जो slope होता है ग्राफ का, यहाँ पर वो acceleration को रिप्रेजेंट कर रहा है। आई slope जितना ज्यादा होगा acceleration उतना ही ज्यादा है आपका, क्योंकि वही उसका slope है, वही acceleration है आपका। अब देखिए, अब हम स्टार्ट करते हैं different types of, uh, time velocity graph. Different types of time velocity graph. अब देखिए, जैसे पहला वाला ग्राफ, हम्म, अगर ये ग्राफ इस तरह का बना है, ये ग्राफ इस तरह का बना है, आए सब टी और वी में है ग्राफ, वो है ये आपका टी और वी में है। और एक ग्राफ मैं यहां पर बना देता हूं आपका, ये टी और वी में ग्राफ बना हुआ है, ठीक। मैंने स्ट्रेट लाइन वाले तीन ग्रा-, ग्राफ आपके लिए बनाए हैं। अभी ये ग्राफ तो मैंने बना के दिखाया ही आपको। यहां पर क्या है, वेलोसिटी चेंज हो रही है, कांस्टेंट रेट से चेंज हो रही है, मतलब acceleration कांस्टेंट है। मतलब क्या है यहाँ पे, uniform acceleration, uniform acceleration मतलब एक्सेलरेशन है वो यूनिफॉर्म है। स्ट्रेट लाइन है, तीनों है स्ट्रेट लाइन। तो एक बात तो है कि जो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है वो तीनों में है, ये भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, इसीलिए मैंने तीनों को साथ बना के दिखाया कि अगर ग्राफ स्ट्रेट लाइन है इसका मतलब ये है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ही है, ये वाला भी, ये वाला भी, ये वाला भी। तीनों में डिफरेंस आपको बता दूं, यहां पे आपका वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है। अब कैसे मालूम होगा कि वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है? एक्सेलरेशन अगर पॉजिटिव है तो वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है। बहुत आसान सा तरीका आपको बताऊं मैं, आप इसका थीटा देख लिया करो। थीटा इसका अगर न्यून कोण, ठीक है ना, एक्यूट एंगल है, लेस देन 90 डिग्री है, मतलब टेन थीटा पॉजिटिव आएगा। अब अगर टेन थीटा पॉजिटिव है और टेन थीटा पॉजिटिव है मतलब स्लोप पॉजिटिव है, और स्लोप पॉजिटिव है मतलब स्लोप को जो एक्सेलरेशन बोलते हैं आप, तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। इसका मतलब इंक्रीजिंग वेलोसिटी है, वेलोसिटी बढ़ रही है, जो एक्सेलरेशन है वेलोसिटी को बढ़ा रहा है। तो यहां पर आप बोलेंगे पॉजिटिव एक्सेलरेशन। यहां पे आपका पॉजिटिव एक्सेलरेशन, मैं ए सी सी लिख रहा हूं एक्सेलरेशन के लिए, ए भी आपका पॉजिटिव एक्सेलरेशन है, लेकिन आप इसका एंगल मेजर करेंगे इधर का, तो ये साफ साफ बता रहा है कि देखिए ग्राफ पर आप आगे बढ़ो तो नीचे उतर रहे हो और आगे बढ़ रहे हो। आगे बढ़ने का मतलब टाइम बढ़ रहा है, नीचे उतरने का मतलब वेलोसिटी घट रही है। तो यहां पर वेलोसिटी चेंज तो कर रही है लेकिन बढ़ नहीं रही है, घट कर चेंज हो रही है वो। पता कैसे चला? एक्सेलरेशन नेगेटिव है भैया। जैसे आप देखें यहां पे एंगल जो है ग्रेटर देन 90 है, ठीक है, तो ऑब्ट्यूस एंगल है, तो टेन थीटा आपका नेगेटिव चला जाएगा। टेन थीटा मतलब स्लोप नेगेटिव चला जाएगा, स्लोप मतलब एक्सेलरेशन नेगेटिव हो गया। तो इस तरह से इसका त्वरण ऋणात्मक हो, हो गया। और त्वरण ऋणात्मक होने का मतलब यह हुआ कि उसकी वेलोसिटी कम हो रही है। इसका मतलब नहीं कि वस्तु लौटने ही लगी है, इसका मतलब यह हुआ कि मे बी उसी डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी कम हो रही है, ऐसा भी हो सकता है। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है, यहां पर दोनों मैंने सेम लिख रखा है। अब देखिए इसका ग्राफ जीरो पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी इस ग्राफ में जीरो है, लेकिन यहां पे जो इनिशियल वेलोसिटी है, जैसे मान लो कि यहां से यहां तक मैं इसे u बोल दूं कि यह लेंथ आप u के बराबर है, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी u है। तो इसने जीरो पर इंटरसेक्ट किया तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, प्रारंभिक वेग, और अगर इसने यहां पे काटा है तो ये जो लेंथ है, यह लेंथ आपका प्रारंभिक वेग को व्यक्त करता है, मतलब ये आपका हुआ इनिशियल वेलोसिटी। तो यहां पे u, तो यहां पर देखिए हमने तीन स्ट्रेट लाइन बनाया, तीनों में एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म, अगर यहाँ पे एंगल आपका एक्यूट एंगल बन रहा है, सॉरी एक्यूट एंगल बन रहा है तो पॉजिटिव एक्सेलरेशन मतलब वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है। अगर ऑब्ट्यूस एंगल 90 से ज्यादा एंगल बन रहा है तो स्लोप नेगेटिव है, मतलब वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है। जीरो पे इंटरसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी। अगर ये वेलोसिटी एक्सिस को कहीं पे इंटरसेक्ट कर रहा है तो ओरिजिन की तरफ जो इसका इंटरसेप्ट होता है that represents initial velocity. अब हम <clears throat> वेरिएबल एक्सेलरेशन के लिए पढ़ेंगे। यहां पे तीन ग्राफ हो गए थे एक साथ में, अब चार आपको मैं और बना के दिखाता हूं। जैसे देखिए, ए भी आपका टी और वी के बीच में है, ए भी आपका टी और वी के बीच में है। अब ये टी और वी के बीच में है, यह भी आपका टी और वी के बीच में है। ठीक, ओ बना दीजिए। मैंने चारों बनाया आपको और बेहतर तरीके से समझाने में के लिए। इन चारों ग्राफ में देखिए, <clears throat> ये सारे कर्व हैं, किसी का भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है, सब के सब वेरिएबल, वेरिएबल एक्सेलरेशन वाले हैं। तो इनमें एक प्रॉपर्टी सब में कॉमन है कि ये सब के सब वेरिएबल एक्सेलरेशन के लिए बनाए गए हैं। ठीक, अब देखिए तो वेरिएबल है किसी, अब देखिए जैसे आप एक चीज देखो, आपको पहचानना है कि किसी में किसमें इंक्रीजिंग होगा, किसमें डिक्रीजिंग होगा, किसमें पॉजिटिव होगा, किसमें नेगेटिव होगा। तो मैं आपको पहले आप सिखा दूं आपको पॉजिटिव नेगेटिव पहचानना। आप अपने यहाँ पे मन में एक टेंजेंट खींचिए कहीं पर किसी पार्ट पर, तो एंगल अगर आपका लेस देन 90 है, मतलब न्यून कोण है, एक्यूट एंगल है, मतलब इसका स्लोप जो है आपका पॉजिटिव है, इसका मतलब इंक्रीजिंग है। यहां पे खींचेंगे, सॉरी मतलब पॉजिटिव है, सॉरी इंक्रीजिंग मैंने बोल दिया था, मतलब पॉजिटिव एक्सेलरेशन है, मतलब वेलोसिटी को बढ़ा रहा है वह। अब जैसे देखिए यहां पे अगर आप स्लोप खींचेंगे तो ये भी आपका 90 डिग्री है, तो यहां पर ये भी आपका पॉजिटिव एक्सेलरेशन है। यहां पे आप बोलेंगे पॉजिटिव acceleration. पॉजिटिव acceleration का मतलब ये हुआ कि वेलोसिटी बढ़ रही है। अब यहां पर आप देखिए, आप ऐसे स्लोप बनाएंगे तो वह ऐसे 90 डिग्री से ज़्यादा एंगल बनाएगा, और इसका भी स्लोप बनाएंगे तो ये भी आपका 90 से ज़्यादा बनाएगा। तो इन दोनों में आपका नेगेटिव acceleration है। नेगेटिव acceleration का मतलब ये हुआ कि वेलोसिटी आपकी डिक्रीज कर रही है। ओके, अब देखिए <clears throat> अब यहाँ पर हमें पता करना है कि पॉजिटिव तो है, तो पॉजिटिव acceleration का मतलब वेलोसिटी बढ़ रही है, लेकिन अब ज़्यादा शुरुआत में ज़्यादा बढ़ी कि बाद में ज़्यादा बढ़ी, मतलब ये जो चेंज हो रहा है, मतलब acceleration हमारा वेरिएबल है, कांस्टेंट नहीं है। तो शुरू में कम था, बाद में ज़्यादा हो गया, कि पहले ज़्यादा था बाद में कम हो गया, ये भी हमको पता करना है। अब देखिए <clears throat> अब जो है आपका, जैसे हम आपको पहली बात तो जो आप स्लाइड करने वाला झूला होता है उसके हिसाब से आप देखिए बहुत आसानी से समझ में आएगा। तो आप देखोगे कि यहाँ पर एकदम बहुत तेज फिसलोगे आप, लेकिन अगर आप यहाँ से बैठो तो आपको शायद फिसलने में दिक्कत होगी। मतलब इस पार्ट पर slope ज़्यादा है, इस पार्ट पर slope कम है। इसका मतलब शुरुआत में slope कम है, मतलब acceleration कम है और बाद में acceleration ज़्यादा है। तो यहाँ पे आपका है इंक्रीजिंग acceleration, इंक्रीजिंग acceleration. और यहाँ पे आप क्या है देखिए, यहाँ पे slope ज़्यादा है, लेकिन इस पार्ट में इस बैठो आप झूल फिसलने के लिए बैठोगे अगर आप, तो यहाँ पे आप कम फिसल पाओगे, यहाँ पे ज़्यादा। इसका लेकिन आप बनाते तो इधर से हो, तो इसका मतलब slope शुरू में ज़्यादा है बाद में कम है। इसका मतलब जो acceleration है वो आपका डिक्रीजिंग acceleration है, मतलब शुरुआत में acceleration ज़्यादा था, बाद में acceleration कम हो गया। मतलब शुरुआत में चेंज आपका काफी ज्यादा हो रहा था, बाद में चेंज हो रही वेलोसिटी में लेकिन कम हो रहा है। यहां पे देखिए, यहां पे देखिए slope यहां पे आपका शुरुआत में यहां पे काफी कम है और यहां पे काफी ज्यादा है। और यहां पे आप देखेंगे कि यहां पे काफी ज्यादा है, यहां पे काफी कम है। देखिए यहां पे कम है, यहां पे ज्यादा है, इसका मतलब यहां पे इंक्रीजिंग है, ठीक, इंक्रीजिंग acceleration है। अब यहां पे क्या है देखिए, शुरुआत में slope काफी ज्यादा है, बाद में कम हो रहा है, इसका मतलब डिक्रीजिंग acceleration है। अब देखिए यहां पर हमारे मन में एक बात आती है कि पहली बात तो नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब ये हुआ कि जैसे हम यहां पर हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट हमारा इस डायरेक्शन में जा रहा है, अब उसकी वेलोसिटी अगर बढ़ती है तो हमारे लिए acceleration पॉजिटिव है। अब अगर उसकी वेलोसिटी कम होती है तो हमारा, देखिए अगर वेलोसिटी acceleration velocity को बढ़ाएगा, उसी डायरेक्शन में बढ़ा रहा है, तब हमारे लिए acceleration पॉजिटिव है। लेकिन अगर वेलोसिटी को घटाएगा acceleration, तब हमारे लिए जो है acceleration नेगेटिव है हमारा। तो जैसे मान लो कोई ऑब्जेक्ट ऐसे जा रहा है, उस पर रिटार्डेशन मतलब नेगेटिव acceleration काम करने लगा, मंदन काम करने लगा, तो उसकी वेलोसिटी धीरे धीरे कम हो जाएगी, और अगर वो लौटने लगती है तब भी वह acceleration नेगेटिव माना जाएगा। तो लौटते समय स्पीड बढ़ भी तो सकती है, तो वहां पर क्या है, नेगेटिव acceleration है जो उसे अपोजिट डायरेक्शन में चलाने लगा। अब जैसे मान लीजिए कि आप किसी पत्थर को आप फेंको ऊपर, तो जब आप पत्थर को ऊपर फेंकते हो तो अर्थ जो एक्सेलरेशन लगा रहा है वो नेगेटिव होता है क्योंकि उसकी वेलोसिटी को कम कर रहा है। उसके बाद लौटा भी तो लेता है उसी डायरेक्शन में, तब अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ा रहा है उसको। तो इस तरह से एक्सेलरेशन नेगेटिव का मतलब ये हुआ कि जिस डायरेक्शन में आप पॉजिटिव मानते हो उसके जस्ट अपोजिट। तो इस तरह से हम लोगों ने आ, मतलब ये क्या कहते हैं टाइम वेलोसिटी के बीच ग्राफ पढ़ा वेरिएबल एक्सेलरेशन के लिए, कांस्टेंट एक्सेलरेशन के लिए, और हमने देखा कि जो slope होता है ग्राफ का that represent rate of change of velocity means acceleration, मतलब त्वरण को निरूपित करता है, उसकी प्रवणता है ढाल। और हमने विभिन्न प्रकार के आ, समय सॉरी समय और वेग ग्राफ देखे। अब देखिए इनमें से जो है अब बाकी जो ग्राफ बनते हैं इन्हीं को जोड़ जाड़ के आप जो है बहुत ज़्यादा ग्राफ बना सकते हैं, ट्रिकी क्वेश्चंस बनते हैं इन पर। तो मित्रों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें एंड प्लीज़ अभी चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल जरूर दबाएं जिससे आपको अपडेट्स मिलते रहे। Thank you.